सब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट हालो एंड वेलकम फ्रेंट्स स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल जी एसम दुनिया में आज हमारे पास यह फोन है वाई यू का और इसका मोडल नमर है पचास-14 मैं बैटरी रिमूब करके इस को दिखा देता हूं यह देख सकते हैं वाई यू पचास-14 और इसका फारफी लगा हुआ है तो हम इसको बैपास करने वाला है ओभी पिना केंप्यूटर के तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और जानते हैं इस वीडियो को कैसे हैं सोड़ी यह फोन को कैसे एफ़रपी बाइपास के जाए तो पहले तो मैं दिखा देना चाहत हूं किसमें फारफी लगी हुई है यह नहीं लगी हुए है तो मैं यहाँ पे ओन कर ले रहा हूं फोन को अपने और आगे बढ़ते हैं पर यहां पर देख सकते हैं यह फोन खुल चुका है और मैंने एक और यहां पर वाइफी कर रखा है क्योंकि आप लोग को अच्छा से बता सके और आपको भी वाइफी कर ले नहीं आट अपने फॉन को एकाउंट लोग भी बोलते हैं तो चलिए यहां पर देख सकते हैं आप पासवर्ड मांग रहा है पुराने वाला या न था यह गूगल एकाउंट लोग मांग रहा है तो मैं यहां पर है गूगल एकाउंट लोग पे क्लिक कर रहा हो आगे देखता हूं क्या रहा है अब देख सकते हैं यह पाराइमरी सब्सक्राइब एकाऊंड बांग रहा जो फैरे से इस फोन में लगिन था तो मैं बैक आ जाता हूं और चलते हैं इस फोन को वाइपास करते हैं तो सबसे पहले तो एक वाइफ ही कनेक्ट करना होगा इस फोन के लिए तो और उसके बाद नीचे वीजन सेटिंग दिख रहा हूं इस पर क्लिक करना और टॉक बॉक को अन कर देना टॉक बॉक अन होने के बाद आपको इस पर एल से बनाना जैसा कि मैंने वीडियो में दिखा चाहरा हूं कि और एलस से बनाने कर टॉक बॉक सेटिंग पर क्लिक करना है और आपको फून को नीचे रख देना कहीं भी हर दो दो अंगली से यह दो करना उन्हार के ? अब डोगों पर क्लिक करना ऑос हूँ आप टाइटल पर क्लिक करेंगे YouTube application खुल जएगे पिश्टम में हमने बहुत ही सोट में बताया है तो आप बीडियो को tomorrow घ्यात नहीं है वीडियो देखें आप खुछ समझ जाएगा तो यहां पर YouTube कुल जोगा आप ऊपर आइकन पर क्लिक करेंगे और सेटिंग में जाएंगे सेटिंग में जाने का बाद इबाउट पर जाएंगे YouTube Terms of Service पर क्लिक करेंगे यहां पर आपको Chrome सेलेक्टर लेना है और उसके बाद Chrome अप्रिकेशन ओपन हो गई आपको भी एन रॉम डॉट नेट फसलाइस फर्पी बाइपास या फिर बाइपास लिखना और यह सारे पेज़ खुल जाएंगे आपको यहां पर गूगल एकाउंट मेनेजर एट नाइं डाउनलोड करना उसके बाद एफार्पी बाइपास करना और ल Courtney्ग बाइबान को और पुलने के बाद आपको की ब्रीनो करने के ना है ना कि आपको डीकiral करना फ्रेंट ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो हमारा ये करें और चानल सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बता वीडियो कैसा लगा और फिर यहीं फोन नहीं आपको आपके पास कोई भी फोन हो ओपो रियल्मी अगर आप दुकंदार है या फिर कस्टमर ओपो रियल्मी भी वो हो एमाई एकाउंट कोई भी प्रॉब्लम हो कोई भी फोन का तो हमसे कंटेक्टर सकते हैं हमारा निम्मर सुरी मेरा वाट्सप नमर को यह डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वहां से वाट्सप करके आप हमारे द्वारा कोई भी फोन को लॉग करा सकेंगे यहां पर देख सक तो अगर कोई भी मोडल हो कोई भी कंपनी का हो कोई भी एकाउंट हो कोई भी लौक और उसको आप उनलोग कराना चाथे हो तो हमारे वाट्साप पर कंट्रेक्टर डिस्क्रिप्शन में आपको वाट्सप मिल जाएगा या फिर कमेंट बॉक्स में पीन कर देंगे हम अपन चैनल को सब्सक्राइब करती जाए और चले मिलते हैं अगले वीडियो में एक नया टॉपी के साथ फ्रेंड उससे पहले मैं बता दू कि अगर फोन को रिसेट करना होगा इस इस फोन फार पी अनलोक करने के बाद तो सबसे पहले डेवलोपर में आप्शन आउन करके ओए में को अनलोक कर देंगे और अनलोकिंग को इनेबल करके और फोन को रिसेट कर देंगे तो आपका रिसेट होने के बाद फार पी नहीं मांगेगा जाहिंद वंदे मात्रम मिलते हैं अगले वीडियो में खुश रहेएगा